Welcome दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम OLA Electric Share के लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि अभी फ़िलहाल में जो इसकी कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग ये नेक्स्ट 500 पर कब जाएगा, 1000 पर कब जाएगा और 2000 पर तक हमें कब तक देखने को मिल सकता है। तो चलिए सबसे पहले तो OLA Electric की आज की डिटेल अगर आप देखेंगे तो आज के दिन OLA Electric एक सौ नौ रुपये पर ट्रेड करा है और लास्ट ट्रेडिंग डे में हमें लगभग साढ़े चार से पाँच परसेंट का हमें इसमें फॉल देखने को मिला है। जो कि देखो <clears throat> सबसे मेन रीज़न तो ये है कि कल के दिन तो मार्केट कितना बड़ा क्रैश में था, आपने देखा होगा मार्केट भी टोटल एक से डेढ़ परसेंट का मार्केट में भी क्रैश देखने को मिला था। तो उसका उस असर सभी शेयर में था, सभी, ऐसी बात नहीं कि एक दो शेयर में, लगभग सभी शेयर में था और सबका पोर्टफोलियो भी लाल था, तो वो चलो खैर अलग बात हो गई। और दूसरी बात यह है कि बहुत सारे लोग मुझे मतलब कमेंट में भी बोल रहे हैं कि भाई आपने इस शेयर को बोला था कि ये जाएगा ऊपर जाएगा, लेकिन ये तो नीचे ही नीचे जा रहा है। तो आप थोड़ा सा ये दिमाग लगाइए, इस शेयर को लिस्ट हुए अभी तक पंद्रह दिन भी लगभग नहीं हुए हैं और आपको प्रॉफिट चाहिए दो सौ गुना पाँच सौ गुना, तो ऐसा हो ही नहीं सकता, आप ही जानते हैं। अभी देखो लॉन्ग टर्म का नज़रिया रखिए, थोड़ा लॉन्ग टर्म सोचिए। इस शेयर ने अभी देखो इसकी इलेक्ट्रिक बाइक आने वाली है, इलेक्ट्रिक स्कूटर की वो भी अपग्रेडेड वर्जन आने वाले हैं, उनके सेल जो कि भारत सेल बैटरी करके भारत सेल आने वाले हैं। तो आप सोचिए इंडिया में अगर सेल मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट हो चुकी है इनकी, तो जब ये लॉन्च हो गए तब बजाज, टीवीएस वाले, ये मतलब हीरो हीरो वाले, ये सभी मतलब उस सेल का यूज़ करेंगे तो इनका रेवेन्यू एक तो सेल से भी कितना तगड़ा बढ़ेगा, उसके बाद इनके खुद के व्हीकल से कितना बढ़ेगा। तो ऐसा नहीं कि भाई शेयर ख़राब है या फिर इसका फ्यूचर नहीं है, या आप जानते हैं कि ईवी का कितना अभी क्रेज़ है और आगे ये ईवी कार के लिए भी सोच रहे हैं, तो ये शेयर आपको आराम से तगड़ा रिटर्न देगा। आप थोड़ा लॉन्ग टर्म का नजरिया रखिए, आप तो शॉर्ट टर्म में अभी लिस्ट हुए बेचारे को अभी पंद्रह से बीस दिन ही नहीं हुए और आपको चाहिए डायरेक्ट सौ परसेंट का मतलब रिटर्न, दो सौ परसेंट का रिटर्न, तो वो तो देखो अब लॉन्ग टर्म वाले, शॉर्ट टर्म वाले तो मैंने पहले ही कहा आप दूर रहिएगा। लॉन्ग टर्म वाले अगर आप हैं तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप धीरे धीरे ऐड कर सकते हैं। और शॉर्ट टर्म वाले आप जितना हो सके, अभी फ़िलहाल में इसका कंसोलिडेशन फेज चल रहा है तो आप थोड़ा सा दूर रहिएगा।